देखिए, यदि आप लोगों ने भी यहाँ पर cg police का फॉर्म भरा है और आपका यहाँ पे पेमेंट फेल्ड हो गया है तो मैं आपको क्या करना है, मैं पूरा डिटेल आपको कंप्लीट बताने वाला हूँ। यहाँ पर देखिए, जैसे कि आप यहाँ पर फॉर्म फिलअप करने के लिए यहाँ पर वेबसाइट में आप आ रहे हैं और यहाँ से आप रजिस्ट्रेशन करने के बाद आपका कंप्लीट पूरा डिटेल करने के बाद आप पेमेंट यहाँ पर आप कर रहे होंगे तो पेमेंट यहाँ पे आपका इंटरनेट एरर करके यहाँ पर आपका शो हो रहा है, आपका पेमेंट कट जा रहा है लेकिन आपका पेमेंट यहाँ पर हो नहीं रहा है। तो इसके लिए आपको करना यह है कि आपको यहाँ पर अभी फॉर्म फिलअप नहीं करना है, जो आपका कल से यहाँ पर आपका सर्वर में प्रॉब्लम चल रहा है। तो जैसे कि आप पेमेंट कर रहे हैं तो आपका पेमेंट यहाँ पर आपका अकाउंट से कट जा रहा है, लेकिन आपका वहाँ पे इंटरनेट एरर करके शो हो रहा है और सक्सेसफुल आपका पेमेंट नहीं हो रहा है। जैसे कि मैं आपको दिखाता हूँ स्क्रीनशॉट। देखिए, यहाँ पर किसी भी माध्यम से अगर आप पेमेंट कर रहे हैं यहाँ पर, तो इस प्रकार से जैसे छत्तीसगढ़ पुलिस का यहाँ पर मैं पेमेंट किया था, तो यहाँ पे देखिए आपको पेमेंट करने के बाद यहाँ पर जैसे डेबिट कार्ड से यहाँ पर पेमेंट किया था, तो डेबिट कार्ड से आपका पेमेंट करने के बाद ओटीपी सबमिट करने के बाद यहाँ पर आपका
Internal server error.
गया है। आपका यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे पेमेंट जो है अकाउंट से डेबिट हो जा रहा है और यहाँ पे आपका एप्लीकेशन
Internal server error यहाँ पर शो कर दे रहा है।
तो आपको यहाँ पर अपना जो बैंक का ब्रांच है उसमें आपको यहाँ पे कॉल करके कस्टमर केयर में आपको वहाँ पर एक आपको क्रिएट करना पड़ेगा आपका यहाँ पे कि आपका यहाँ पे कंप्लेंट करेंगे कि यहाँ पे आपका पेमेंट किए थे वो फेल्ड हो गया है, मतलब यहाँ पे इंटरनेट सर्वर एरर की वजह से और आपके अकाउंट से पैसे कट गए हैं और आपका वहाँ पर क्रेडिट नहीं हुआ है। तो इस प्रकार से आप करेंगे कमेंट, यहाँ पर आप कंप्लेंट करेंगे तो आपका यहाँ पे जो अमाउंट कटा है वो आपका रिफ़ंड हो जाएगा। ये तो एक प्रोसेस हो गया। और अगर आपका यहाँ पर जैसे कि आपका जो ये प्रॉब्लम है ये आपका अगर यहाँ पे cg police के द्वारा यहाँ पर आपका ठीक कर दिया जाता है तो अगर हो सकता है कि आप यहाँ पे जब दोबारा लॉगिन करके चेक करेंगे तो आपका यहाँ पे एप्लीकेशन सक्सेसफुल का आप यहाँ पे शो होने लग जाए। तो यहाँ पे दो यहाँ पे कंडीशन है, या तो आपका एप्लीकेशन यहाँ पे सक्सेसफुल हो जाएगा, आप यहाँ पे 24 से 48 घंटे का वेट कर लीजिए, अगर ये इंटरनेट सर्वर एरर जो आ रहा है ये आपका ठीक हो जाएगा तो यहाँ पे आपका जो पेमेंट कटा है वो यहाँ पे सक्सेसफुल हो जाएगा और आपके अकाउंट में यहाँ पर आपका सक्सेसफुल एप्लीकेशन करके शो होने लगेगा। या फिर आपका यहाँ पर सक्सेसफुल नहीं होता है तो आपको यहाँ पे कंप्लेंट करके वहाँ से आपका रिफ़ंड लेना पड़ेगा। और इतने पर भी नहीं होता है तो आपको cg police का जो आपका वेबसाइट है वहाँ पर कंप्लेंट करके यहाँ से रिफ़ंड लेना पड़ेगा। देखिए यहाँ पर होम में आप देख सकते हैं यहाँ पे चेक पेमेंट स्टेटस का ऑप्शन भी है। तो यहाँ पर आप यहाँ पे चेक पेमेंट स्टेटस में चेक करेंगे तो यहाँ पर आपको कुछ शो नहीं होगा, शो नहीं होगा क्योंकि अभी यहाँ पे वेबसाइट में एरर है। और यहाँ पे अगर आपका cg police के द्वारा यहाँ पर आपका सब कुछ ठीक कर दिया जाता है तो आपका जो पेमेंट कटा है वो अगर सक्सेसफुल हो गया होगा तो यहाँ पे सक्सेसफुल एप्लीकेशन में आप जैसे क्लिक करेंगे, जैसे कि तो यहाँ पे जो नो रिकॉर्ड दिखा रहा है, नो रिकॉर्ड फाउंड, तो यहाँ पे आपका सक्सेसफुल यहाँ पर दिखाएगा और यहाँ पे आपको जो आपका फॉर्म भरे हैं उसका यहाँ पे पीडीएफ डाउनलोड होने लगेगा। और यहाँ पे देखिए, अगर आपका वहाँ पे सक्सेसफुल नहीं दिखाता है तो यहाँ पे जो चेक पेमेंट स्टेटस इसमें चेक करेंगे तो फेल्ड वगैरह फेल्ड दिखाएगा या भी जो भी स्टेटस है वो दिखाएगा। अगर इतने में भी आपको कुछ नहीं होता है तो आपको यहाँ पर सीधा सा ये करना पड़ेगा कि आपका जो यहाँ पे देखिए, जैसे कि आपको जो आपका बैंक है वहाँ पे आपका कंप्लेंट करना पड़ेगा और यहाँ पे जो आपका चिप्स का जो आईडी है उसमें भी आपको यहाँ पे कंप्लेंट रेज करना पड़ेगा। फिर जाके आपका यहाँ पर जो आगे का प्रोसेस है वो आपको यहाँ से रिफ़ंड का प्रोसेस आपको पता चलेगा। तो आपको पहले 24 से 48 घंटा वेट करना है, उसके बाद यहाँ पे आप लॉगिन करके सक्सेसफुल एप्लीकेशन में आप चेक करेंगे, उसके बाद ही आपका आगे का प्रोसेस आपको करना है। 24 से 48 घंटे वेट कर लीजिए, अगर आपका सक्सेसफुल हो जाता है तो ठीक है, नहीं तो आपको यहाँ पे कंप्लेन करेंगे तभी आपका यहाँ पे रिफ़ंड मिलने वाला है।